इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने vivo v27 या vivo v27 Pro के फ़ोन में smart call setting को ऑन कैसे करेंगे और सभी smart call फीचर का आप लोग यूज कैसे करेंगे। तो चलिए आपको लाइव प्रूफ दिखाते हैं। सबसे पहले आप अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन कर लीजिए। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे थोड़ा नीचे आना है। नीचे आने के बाद फाइनली आप लोगों को शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी का ऑप्शन मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करते हो तो स्मार्ट मोशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद smart call का ऑप्शन मिलता है, इसके बाद इस पर क्लिक करना है। अगर कोई भी ऑप्शन आपको नहीं मिल रहा है तो आपको टेंशन नहीं लेना है, आगे मैं बता रहा हूँ ये ऑप्शन आपको कैसे मिलेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे सबसे पहला ऑप्शन है smart call का। अगर इसको ऑन कर देंगे तो आप अपने कॉन्टैक्ट लिस्ट में जाएंगे, वहाँ पे किसी भी नंबर पर एक बार क्लिक करके अपने फ़ोन को कान के पास ले जाएंगे, ऑटोमेटिक उस नंबर पे कॉल जाने लगेगी। स्मार्ट आंसर का ऑप्शन है, इसको अगर ऑन कर देते हैं तो आपके फ़ोन पर जब भी कोई इनकमिंग कॉल आ रही है उस कॉल को आप रिसीव करना चाहते हैं तो आप अपने फ़ोन को अपने कान के पास ले जाइए, ऑटोमेटिक कॉल रिसीव हो जाएगी। स्मार्ट स्विच है, इसको ऑन कर देते हैं तो आप हैंड फ्री करके बात कर रहे हैं और आप अपने फ़ोन को जैसे ही अपने कान के पास ले जाएंगे हैंड फ्री हट जाएगा। स्मार्ट म्यूट है, इसको ऑन कर देते हैं तो आपके फ़ोन पर जब भी कोई इनकमिंग कॉल आ रही है आप अपना फ़ोन फ्लिप कर दीजिए, उल्टा कर दीजिए, कॉल म्यूट हो जाएगी। इसके बाद है वेव फॉर हैंड फ्री का ऑप्शन। दोस्तों अगर आप इसको ऑन कर देते हैं तो आपके फ़ोन पर जैसे ही आप बात कर रहे हो किसी से कॉल पर तो आप अपने हथेली को लगभग 20 सेंटीमीटर अपने डिस्प्ले के ऊपर वेव करेंगे, यानी इधर उधर फेरेंगे, कॉल आपकी हैंड फ्री हो जाएगी। तो ये थे सारे स्मार्ट फीचर, आप लोग इसको ऑन कर सकते हैं। अगर कोई ऑप्शन आपको नहीं मिल रहा तो आपको टेंशन नहीं लेना, अपने फ़ोन को अपडेट कर देना है और ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा।